जितना लोग बड़ बुजुर्ग बा सब जना के हमार हाथ जोड़ के प्रणाम रहा लोग के आशीर्वाद से आज हमनी के चैनल 10 लाख के परिवार में हो गई।
नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब? आशा करता हूं कि अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे शख्स की जो सोशल मीडिया पर बहुत ही पॉपुलर हो रहा है और यूट्यूब पर तो इनके वीडियो में मिलियंस में व्यू जा रहे हैं। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी कर लें, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। और इस वीडियो का लाइक एम रखते हैं एक हज़ार, तो आशा करता हूँ कि ये पूरा हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। Khan sir, ये नाम तो आपने सुना ही होगा। ये एक टीचर है जो कठिन से कठिन थ्योरीज को बहुत ही सरल भाषा में तोड़ तोड़ कर समझाते हैं और इनका जो पढ़ाने का स्टाइल है ना, वो बहुत ही एक्सीलेंट है। एक गधा स्टूडेंट भी इनके वीडियो को देख लेना तो बहुत ही अच्छी तरह से पढ़ाई को समझ लेगा। और मज़ेदार बात तो ये है कि ये बहुत हंसा हंसा कर पढ़ाते हैं, जिससे पढ़ते समय स्टूडेंट को बोरिंग फील नहीं होता है। तो आइए एक नज़र डाल लेते हैं इनके जीवन के ऊपर। दोस्तों Khan sir का जन्म गोरखपुर उत्तर प्रदेश में हुआ था। इन्होंने अपनी ट्वेल्थ तक की एजुकेशन गोरखपुर से ही की। इसके बाद वे ग्रेजुएशन करने इलाहाबाद यूनिवर्सिटी आ गए। दोस्तों Khan sir बचपन से ही पढ़ाई में बहुत ही तेज थे और अगर देखा जाए तो वो एक ऑलराउंडर स्टूडेंट थे, मतलब कि वे पूरे सब्जेक्ट को अच्छी तरह पढ़ते थे और उन्हें हर सब्जेक्ट में इंटरेस्ट था। उन्हें बचपन से ही अलग अलग फील्ड में नॉलेज देने में मज़ा आता था। अपने कॉलेज टाइम में Khan sir स्टूडेंट यूनियन में ज़्यादा एक्टिव रहते थे। अपने फाइनल ईयर में इलाहाबाद में वे स्टूडेंट यूनियन के लीडर भी थे, जहां पर स्टूडेंट की मांग को पूरा करने के चक्कर में उन्हें तीन महीने के लिए जेल भी जाना पड़ा। दोस्तों Khan sir का जन्म तो यूपी में हुआ, लेकिन उनका ननिहाल बिहार में था, इसलिए वे बचपन से ही अपने नानी के घर आया जाया करते थे, जिससे उनके मन में बिहार के प्रति एक अलग ही प्रेम है, जिसके चलते उन्होंने अपना कोचिंग बिहार के पटना में ही खोला है। Khan sir का कोचिंग का नाम Khan Gs research centre है, जो कि पटना में बहुत ही पॉपुलर है और ये कोचिंग के साथ साथ पटना में एक बहुत बड़ा लाइब्रेरी भी चलाते हैं, जिसमें हज़ारों की संख्या में स्टूडेंट प्रतिदिन आते हैं। Khan sir ने पटना में एजुकेशन को इतना सस्ता कर दिया है कि और सब कोचिंग सेंटर को बड़ा नुकसान होता है। Khan sir ने Khan Gs research centre को बहुत बड़ा कोचिंग सेंटर बना दिया है। Khan sir का मेन फोकस इस बात पर होता है कि टेक्नोलॉजी का यूज करके बच्चों को ज़्यादा प्रैक्टिकल तरीके से समझाया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक को वीडियो के फॉर्म में समझाया जाए और एजुकेशन को ज़्यादा से ज़्यादा सस्ता किया जाए। Khan sir का पढ़ाने का तरीका इतना एंटरटेनिंग और अच्छा है कि उनके क्लास में प्रतिदिन 99% बच्चों का संख्या रहता है।
दोस्तों, Khan sir खुद का यूट्यूब चैनल भी चलाते हैं और उनके यूट्यूब चैनल पर लगभग 23 लाख से ऊपर सब्सक्राइबर हैं। उन्होंने अपना वन मिलियन सब्सक्राइबर लगभग पाँच महीने में ही पूरा कर लिया था। दोस्तों, Khan sir अपने यूट्यूब के इनकम को गरीबों में डोनेट करते हैं और बच्चों को पढ़ाने के लिए दिन में लगभग 16 घंटा हार्ड वर्क करते हैं। दोस्तों, एक्चुअल में देखा जाए तो Khan sir आज के युवा लोगों के लिए एक मोटिवेशन है। अगर आपको इनकी जीवनी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के पास शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।